बिहार उन राज्यों में से एक है जहां सबसे ज्यादा सिविल सर्वेंट भारत मां की सेवा में समर्पित है। इसी बिहार के सपूत जो राज्य और प्रदेश की सेवा करने की चाह रखते हैं, उन्हीं फ्यूचर ऑफिसर्स के लिए Testbook एक माध्यम बनने जा रहा है। Testbook launches BPSC super coaching by Bihar super teachers. India के सुपर टीचर्स के साथ अब होगा बीपीएससी क्रैक। डाउनलोड करो Testbook app.
Hello everyone, very good morning. Greetings to all and welcome the testbook.com. Hello everyone, very good morning. सभी का स्वागत है आज के सेशन में। मेरा नाम है शिव तिवारी और उम्मीद करता हूं कि आप सभी बेहतर होंगे। चलिए गाइस, सो सभी का वेलकम, सभी का स्वागत आज के सेशन में। चलिए गाइस, सो गाइस, हम लोग आप सभी को मालूम है कि डेली एट ए एम पर आ, ये जो हमारा CUET का एग्जाम है, इसके लिए हम लोग करंट अफेयर का सेशन कवर कर रहे थे और इसमें अभी तक हम लोगों ने लगभग around more than thirty plus sessions cover कर लिए हैं, जिसमें हम लोग लास्ट वन से टू ईयर का करंट अफेयर का uh, uh, जो है पोर्शन कवर करने का प्रयास कर रहे हैं, जिसमें defence, science and technology, important appointment, famous person in news, important ranks and indices, important schemes, ठीक है, इन सभी टॉपिक्स को हम लोग डील कर रहे हैं। सो चलिए हम लोग आज के सेशन में ट्वेंटीथ जून का सेशन हम लोग कवर करने वाले हैं, ठीक है। सो सभी का वेलकम करता हूं। Kshitiz, yes very good morning, कैसे हो? उम्मीद है कि सभी बेहतर होंगे। जितने भी लोग कनेक्टेड है सभी तक प्रॉपर आवाज पहुंच पा रही होगी, audio and video both are clear, everything is fine, ठीक है। सो जल्दी से बताइएगा guys that everything is okay, आप सभी तक प्रॉपर आवाज पहुंच पा रही है, ठीक है, एवरीथिंग इज फाइन। चलिए गाइस, तो शुरुआत करते हैं सेशन की और लगभग सेशन में जो रहेंगे क्वेश्चन सिक्सटी प्लस हम लोग क्वेश्चंस कवर करने वाले हैं और इन सेशंस की जो पीडीएफ है वो आपको इस टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। So please for the PDF you can visit the Telegram group. Telegram group का जो लिंक है याद रखिएगा, that is at the rate Shiv Sir Testbook. तो यहाँ पर आपको याद रखिएगा मेरे हर एक सेशंस की पीडीएफ मिल जाएगी। बाकी आप अपनी प्रिपरेशन की जर्नी के लिए जुड़ सकते हैं हमारे साथ, ठीक है, Testbook पर। और there are various courses which are going on the testbook dot com, ठीक है, एसएससी के लिए, डिफेंस के लिए, रेलवे के लिए, स्टेट एग्जाम्स के लिए और जो सिविल सर्विसेज के कोर्सेज होते हैं सभी Testbook पर गोइंग ऑन है। तो जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं यूज कीजिए coupon code S H I V K T to get the maximum discount. और ये आपका सेशन का शेड्यूल है, आठ बजे हम लोग डेली करंट अफेयर का सेशन कवर करते हैं और ये होता है Testbook के CUET चैनल पर और ये रहता है आपका मेन चैनल पर, ठीक है। सो आज से हम लोग ग्रुप डी की तैयारी करने जा रहे हैं सबसे पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने है, जरा बताइएगा कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन में पूछा गया है, अमेरिकी नौसेना के इतिहास में अमेरिकी परमाणु वाहक की कमान संभालने वाली पहली महिला कौन बन गई हैं? ठीक है, इसमें आपको बतानी है, बताना है पहली महिला कौन बनी है, ठीक है। So which option is correct, जरा बताएगा कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा और आप निम्नलिखित में से किस ऑप्शन को टिक करेंगे, वन होगा, टू होगा, थ्री होगा या फिर four. So who has become the first women to command US nuclear carrier in US Navy history? अमेरिकी नौसेना के इतिहास में अमेरिकी परमाणु वाहक की कमान संभालने वाली पहली महिला कौन बनी है? माइकल जे हॉवर्ड है, आर्मी बॉर्न स्मिथ है, ठीक है, और नोरा डब्ल्यू टाइसन है, या फिर मार्सा जे इवांस है, ठीक है। सो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा और निम्नलिखित में से कौन सा टिक करने जाएंगे? यस, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है याद रखिएगा, that is option second is correct, Amy Born Schmidt है, ठीक है। सो इस क्वेश्चन में जो सही आंसर हम लोग टिक करने जाएंगे that is option second is correct, ठीक है। अगला सवाल देखिए, अगले में क्या पूछा जा रहा है कि मत्स्य पालन और जलीय क्षेत्र के भीतर अभिनव स-, अ, समाधान प्रदर्शित करने के लिए निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने मत्स्य पालन स्टार्टअप ग्रैंड चैलेंज 2022 लॉन्च किया है? So ministry of commerce and industry and ministry of fisheries animal husbandry and dairy, ministry of agriculture and farmers welfare, ministry of food processing industry, ठीक है। सो जरा बताइएगा कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से कौन सा हमारा मंत्रालय है जिसके द्वारा मत्स्य पालन स्टार्टअप ग्रैंड चैलेंज 2022 लॉन्च किया गया है, ठीक है। सो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? वन होगा, टू होगा, थ्री होगा या फिर four. Which option is correct, ठीक है। सो बताइएगा गाइस कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा। निम्नलिखित में से आप किस ऑप्शन को टिक करने जाएंगे? वन होगा, टू होगा, थ्री होगा या फिर फोर। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है ministry of fisheries animal husbandry and dairy is the right answer, ठीक है। अगला सवाल है कि भारत ने जनवरी 2022 में उड़ीसा तट से किस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के नए संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो आज के समय में आप देख रहे हैं कि हमारा जो डिफेंस सेक्टर है वो रोज नई सफलता की ऊंचाइयों को छू रहा है, ठीक है। और हमने अभी हाल ही में डिफेंस इक्विपमेंट एक्सपोर्ट भी करना शुरू कर दी है और ब्रह्मोस मिसाइल को सेल किया है हमने किसको? फिलीपींस को। तो इसमें से कौन सा सही होगा? धनुष होगा, ब्रह्मोस होगा, पृथ्वी या फिर अग्नि, संदीप। चलिए अच्छे सभी के आंसर आ रहे हैं और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है that is option second is the right answer, ठीक है। BrahMos is the correct option, BrahMos is the correct option, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, क्वेश्चन में पूछा गया है कि the Indian army has signed a contract with which of the following company for the manufacture and supply of a Konkurs M anti tank guided missile in Feb 2022, ठीक है। सो जरा बताएगा कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से आप किस ऑप्शन को टिक करेंगे, ठीक है। Hindustan aeronautics limited, Bharat dynamics limited होगा, मेजागॉन डॉक लिमिटेड होगा या भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड होगा, ठीक है। सो जरा बताइएगा यहाँ पे सही आंसर क्या होगा।
सो भारतीय सेना ने ये जो अभी हाल ही में पैक्ट किया हुआ है मिसाइलों के निर्माण के लिए, एंटी टैंकिंग जो गाइड मिसाइल है, कॉन्कर्स एम है, ठीक है, ये निम्नलिखित में से किस कंपनी के साथ टाई अप होगा? देखो इसमें तो एक ही कंपनी है, ठीक है, या तो हॉल का रहता है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का, ठीक है। सो अगर हॉल का रहता है तो मैक्सिमम आप देखते हैं कि एयरफोर्स के द्वारा साइन किया जाता है, ठीक है, बट यहाँ पर हम लोग बात करें इंडियन आर्मी की, तो ये जो है आपका option second is the right answer, Bharat Dynamics Limited is the correct option, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा, क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि who among the following has been appointed as the chairman of Pfizer India company in Feb 2022। तो इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसे फरवरी 2022 में फाइजर इंडिया कंपनी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, ठीक है। सो जरा बताएगा कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। प्रदीप शाह होगा, आर ए शाह होगा, सतीश गुप्ता होगा या फिर रवि सोनी होगा, ठीक है। सो यहाँ पे जो फाइजर इंडिया कंपनी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, ये नियुक्त किया गया है प्रदीप शाह साहब को, ठीक है। So option one is the right answer. तो यहाँ पर हम लोग जो करेक्ट आंसर टिक करने जाएंगे वो कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन वन इज करेक्ट, ठीक है। अगला सवाल है कि who among the following has been nominated by the central government as the director on the central board of Reserve Bank of India in Feb 2022, ठीक है। सो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? निम्नलिखित में से किसे फरवरी 2022 में केंद्र सरकार द्वारा भारतीय रिजर्व बैंक के केंद्रीय बोर्ड में निर्देशक के रूप में नामित किया गया है? संजय मल्होत्रा है, विजय बहाल है, सतीश गुप्ता है, रविंद्र सोनी है, ठीक है। निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को आपने बताना है भारतीय रिजर्व बैंक में केंद्रीय बोर्ड में निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है, ठीक है। तो ये जो, ये जो नियुक्ति हुई है, अपॉइंटमेंट हुआ है, ये किनका हुआ है? संजय मल्होत्रा का, ठीक है। So option one is correct. बाकी आरबीआई के गवर्नर तो आप जानते ही हैं, ठीक है, कि आरबीआई के जो वर्तमान गवर्नर हैं आपके ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के शक्तिकांत दास साहब, और अभी हाल ही में रेपो रेट चेंज हुआ है, रेपो रेट चेंज करके अभी हाल ही में जो आरबीआई का रेपो रेट था वो कितना था, 4.40% और 4.40% से इंक्रीज करके आरबीआई ने कितना कर दिया है, 4.90%, ठीक है। So RBI increase its its repo rate, तो आरबीआई ने जो अपना रेपो रेट है वो अभी बढ़ा दिया, ठीक है। अगला सल, आ, सवाल है कि if Feb 2022 the Indian Navy has received the twelfth anti submarine warfare aircraft P eighty, P eight I, ठीक है, from which of the following companies, ठीक है। सो जरा देखिएगा क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि फरवरी 2022 में भारतीय नौसेना को निम्नलिखित में से किस कंपनी से बारहवां, ठीक है, पनडुब्बी रोधी युद्धक विमान पी एट आई प्राप्त हुआ है, ठीक है। एयरबस है, एम्ब्रर है, बोइंग है या स्पेस एक्स है, ठीक है। सो आज के इस सेशन में डिफेंस पर बेस्ड काफी क्वेश्चन है, ठीक है। सो बच्चों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है that is option three is correct, Boeing is the right answer, ठीक है, Boeing is the right answer. अगला सवाल, सरकार ने अम्ब्रेला योजना प्रवासियों और स्वदेश वापस लौटने वाले लोगों को की राहत और पुनर्वासन के तहत सात मौजूदा उप योजनाओं को किस अवधि के लिए तक जारी रखने का जो है प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? तो इसमें सही आंसर क्या होगा? आपको टाइम पीरियड बताना है, ठीक है, कि किस अवधि तक के लिए मंजूरी मिली हुई है, इसमें सही आंसर क्या होगा? हम निम्नलिखित में से किस ऑप्शन को टिक करने जाएंगे, वन होगा, टू होगा, थ्री होगा या फिर फोर। और इस क्वेश्चन के अगर मैं करेक्ट आंसर की बात करने जाऊँ ना, इस क्वेश्चन के मैं करेक्ट आंसर की बात करने जाऊँ तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा है? Option four is correct, two thousand twenty one twenty two से लेकर के 2025 और 26 तक, ठीक है। अगला सवाल है कि which of the following has been elected as the new president of South Korea in March 2022। तो निम्नलिखित में से किसे मार्च 2022 में दक्षिण कोरिया कोरिया के नए राष्ट्रपति के रूप में चुना गया, ठीक है। सो साउथ कोरिया की यहाँ पे बात चल रही है, साउथ कोरिया जिसकी जो कैपिटल है, I hope you everyone know about it कि इसकी कैपिटल का नाम क्या है, सियोल, ठीक है, सियोल इज द कैपिटल. और करेंसी की अगर हम लोग बात करने जाएं सो वन इज द करेंसी, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पे जो नए नियुक्त किए गए हैं अभी जस्ट हाल ही में जो घोषणा हुई है वो कौन है, दैट इज यून सुक येओल, ठीक है। सो यून सुक योल जो है ये नए प्रेसिडेंट के तौर पर नियुक्त किए गए, ठीक है। अगला सवाल है कि which state government on sixteen March 2022 presented rupee 600.36 crore deficit budget for the 2022 and 23 financial year. तो निम्नलिखित में से कहाँ की राज्य सरकार ने अभी हाल ही में 16 मार्च 2022 को वित्तीय वर्ष 2022 और 23 के लिए 600.36 करोड़ रुपए का घाटा बजट पेश किया है? ये पूछा गया है कि घाटा बजट पेश किया है, कर्नाटक होगा, केरल होगा, आसाम होगा या फिर वेस्ट बंगाल होगा। इस क्वेश्चन का आप सही आंसर क्या टिक करेंगे? निम्नलिखित में से हम लोग किस ऑप्शन को टिक करने वाले हैं? और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है दैट इज आसाम, ठीक है। तो यहाँ के आप सभी जानते होंगे कि जो सेमंत हेमंत विश्वा साहब, ठीक है, इन्होंने अभी हाल ही में छह सौ दशमलव छत्तीस करोड़ रुपए का डेफिसिट बजट लॉन्च किया हुआ है, ठीक है। अब देखो गाइज यहाँ पर एक कोर्स की इन्फॉर्मेशन है कि अगर आप में से कोई भी कैंडिडेट आरआरबी ग्रुप डी का पेपर देने जा रहा है, ठीक है, या आपका कोई जानने वाला कैंडिडेट देने जा रहा है, तो <clears throat> आरआरबी ग्रुप डी के लिए एक बहुत ही बेहतरीन क्रैश कोर्स इस समय गोइंग ऑन है Testbook में, ठीक है। आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं by using the code S H I V K T to get the maximum discount, ठीक है। चलिए अगला सवाल, क्वेश्चन पूछा गया है कि who has Norwegian Academy Science and Letters award the Abel Prize 2022। Abel पुरस्कार के बारे में आई होप कि आपने सुना होगा, ठीक है, अबेल पुरस्कार। और ये जो अबेल दिया जाता है आई होप कि ये दिया जाता है मैथमेटिक्स में, ठीक है, ये मैथमेटिक्स की कैटेगरी में दिया जाता है अबेल प्राइज। और जिस तरीके से नोबेल प्राइज हम लोग वर्ल्ड में देखते हैं कि पॉपुलर है, उसी तरीके से मैथ की कैटेगरी में हम लोग देखते हैं कि अबेल प्राइज पॉपुलर है, तो ये निम्नलिखित में से किसको दिया गया है और ये जो दिया गया है याद रखिएगा ऑप्शन जो सही आंसर है second is the right answer, Dennis, ठीक है, डेनिस पार्नेल सुलिवियन को, ठीक है। सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड इज करेक्ट। अगला सवाल, how many members, how many members national nations are there in the Indian Ocean Naval Symposium which hosted maritime exercise 2022 IMEX IMEX 2022 in March 2022, ठीक है। तो आपको बताना है कि मार्च 2022 में समुद्री अभ्यास 2022 इमेक्स की मेजबानी करने वाली हिंद महासागर नौसेना संगोष्ठी में कितने सदस्य हैं, ठीक है, 25 है, 15 है, 5 है या फिर 55 है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, आप निम्नलिखित में से किस ऑप्शन के साथ जाएंगे, 1 के साथ, 2 के साथ, 3 के साथ या फिर 4 के साथ। सो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर याद रखिएगा that is option 1 is the right answer. There are how many total member, 25 member, ठीक है। सो सही आंसर ऑप्शन 1। अगला सवाल है कि संसद ने संविधान अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन विधेयक 2022 पारित किया है, जो किस राज्य में अनुसूचित जनजातियों की सूची में खरवार, देशवरी, गंजू, दौलतबंदी, द्वालबंदी और पटबंदी राउत को शामिल करना चाहता है, ठीक है। तो ये अभी हाल ही में किस स्टेट में ये शेड्यूल जो कास्ट है, शेड्यूल ट्राइब है, जो अमेंडमेंट 2000 बिल का जो है 22 का बिल पारित हुआ है, जिसमें से कुछ को फिर से शेड्यूल ट्राइब में इंक्लूड करने का प्रस्ताव रखा गया है। जैसे इसमें कुछ नाम इंक्लूडेड है, खारवार हो गया, देसवारी हो गया, गंजू हो गया, ठीक है, तो और दूसरे आपके कौन से दैट इज अनादर द्वालबंदी, ठीक है। सो इसका जो सही आंसर याद रखिएगा, ये रिसेंट अभी जो बिल रिप्रेजेंट किया गया ये झारखंड में, और झारखंड में ये आपका शेड्यूल ट्राइब अमेंडमेंट बिल है, जिसके तहत इन कुछ ट्राइबल कम्युनिटीज को शेड्यूल ट्राइब में इंक्लूड करने का रिकमेंडेशन किया गया, ठीक है। अगला सवाल, पुरुषों की टी ट्वेंटी क्रिकेट में दस हजार रन पूरे करने वाले दूसरे बल्लेबाज कौन बन गए, ठीक है। सो जरा बताएगा कि यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, मयंक अग्रवाल, शिखर धवन, रोहित शर्मा या विराट कोहली, ठीक है। जरा बताएगा कि इस क्वेश्चन का सही answer 1 2 3 and 4, which option is correct. पुरुषों की टी ट्वेंटी क्रिकेट में दस हजार रन पूरे करने वाले दूसरे भारतीय बल्लेबाज कौन बन गए हैं, और यहाँ पे देखो जो करेक्ट आंसर होगा that is option 3 is correct, Rohit Sharma is the right answer, ठीक है। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर टिक करेंगे, यानी कि जो राइट आंसर होगा that is option 3 is correct. अगला सवाल है कि भारत के किस राज्य में अमेरिकी स्थित बिलिटी इलेक्ट्रिक दुनिया की सबसे बड़ी इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर फैक्ट्री स्थापित करने जा रही है, कर्नाटक, पंजाब, गुजरात या तेलंगाना। सो निम्नलिखित में से आप किस ऑप्शन को टिक करेंगे, 1 होगा, 2 होगा, 3 होगा या फिर 4। कर्नाटक, पंजाब, गुजरात और तेलंगाना, ठीक है। सो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है that is option 4 is correct, Telangana is the right answer, ठीक है, Telangana is the right answer. अगला सवाल है, Who among the following union uh, minister has inaugurated a mega event Enterprise India in April 2022?
तो देखिए पूछा गया है कि निम्नलिखित में से केंद्रीय मंत्रियों में से किसने अप्रैल 2022 में एक मेगा इवेंट इंटरप्राइज इंडिया का उद्घाटन किया है? अनुराग सिंह ठाकुर हैं, हरदीप सिंह पुरी हैं, नारायण राणे हैं, पीयूष गोयल हैं, ठीक है। सो निम्नलिखित में से केंद्रीय मंत्रियों में किसने अप्रैल 2022 में एक मेगा इवेंट इंटरप्राइज इंडिया का उद्घाटन किया? और इसका जो करेक्ट आंसर है that is option three is correct, ठीक है। Narayan Rane is the right answer. तो यहाँ पे हम लोग जो करेक्ट आंसर टिक करने जाएंगे, याद रखिएगा यहाँ पर जो हम लोग राइट आंसर टिक करने जाएंगे वो कौन सा होगा, ऑप्शन थ्री इज करेक्ट, ठीक है। अगला सवाल, मई 2022 में कौन सी स्टार्टअप कंपनी भारत की सौवीं यूनिकॉर्न, ठीक है। तो देखो सौवीं यूनिकॉर्न की अगर हम लोग बात करने जाएं तो वो तो ठीक है, अभी हाल ही में 101 भी घोषित हो चुकी है, ठीक है। यूनिकॉर्न का मतलब है कोई एक ऐसी फर्म या फिर कोई एक ऐसा स्टार्टअप जिसका जो एम कैप है, ठीक है, जिसका जो एम कैप है यानी कि मार्केट कैपिटलाइजेशन है, वो आपको मालूम हो कि वन बिलियन यूएस डॉलर हो जाए, तो जिसका वन बिलियन यूएस डॉलर हो जाए उसको हम लोग क्या बोलते हैं, यूनिकॉर्न में डाल देते हैं। जैसे अभी हाल ही में 101 जो घोषित हुई है दैट इज अ फिजिक्स वाला, ठीक है, आपने पढ़ा होगा। तो ये जो फिजिक्स वाला है इसको अभी हाल ही में 101 के तौर पर सिलेक्ट किया गया है और यहाँ पे जो हंड्रेड डिक्लेयर की गई है that is the option four is correct, ठीक है। तो ये जो बेटा जो है जिसका नाम है open financial technology private limited, ये जो है आपकी हंड्रेड है और वन जीरो वन में जो घोषित की गई उसका नाम है फिजिक्स वाला, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, दिलीप, कृष्णा, संदीप, चलिए Rahul, good, very good. Next question try करते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है कि astronomer launched first image of a super massive black hole at the center of our own galaxy that is a Milky Way, a cosmic body known as, ठीक है। तो ये जो एस्ट्रोनॉमर्स होते हैं यानी खगोलविद होते हैं, इन्होंने अभी हाल ही में हमारी खुद की गैलेक्सी, हमारी गैलेक्सी का नाम क्या है, that is a Milky Way, आकाश गंगा जो स्पाइरल शेप की है, यस आकार की, मतलब सर्पिलाकार है। तो उन्होंने बोला कि हमारी खुद की गैलेक्सी आकाश गंगा के केंद्र में एक विशालकाय ब्लैक होल के पहले चित्र का अनावरण किया है, ठीक है। एक ब्रह्मांडीय पिंड जिसे किस नाम से जाना जाता है, तो इसका इन्होंने नाम क्या डिक्लेयर किया हुआ है ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसमें जो सही आंसर याद रखिए that is option second is correct, that is a Sagittarius is the right answer. अब ब्लैक होल तो आप सभी जानते हैं, एवरीवन नो अबाउट इट, ठीक है। तो एक्चुअली में जो ब्लैक होल होता है ये किसी स्टार की लास्ट स्टेज होती है। जब किसी भी स्टार की शुरुआत होती है यानी कि फर्स्ट फेज ऑफ लाइफ होता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, नेबुला बोलते हैं, ठीक है। फिर यही नेबुला है एक समय जब इसमें हाइड्रोजन और हीलियम बर्नआउट होके एनर्जी में कन्वर्ट हो जाते हैं तो ये सुपरनोवा में कन्वर्ट हो जाता है, न्यूट्रॉन स्टार स्टार में कन्वर्ट हो जाता है, या फिर यही बाद में लास्ट स्टेज में ब्लैक होल में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। सो ब्लैक होल एक ऐसा आपकी बॉडी होती है जिसके अंदर आप सभी जानते हैं कि जो ग्रेविटी होती है वो इतनी हाई होती है that even light can not pass through it. यहाँ से लाइट भी यानी प्रकाश भी नहीं गुजर सकता। तो अब हमारी आकाश गंगा में भी हमको एक ब्लैक होल पता चल गया है, तो आपको भी थोड़ा कंसर्न होना चाहिए कि ये जो ब्लैक होल होता है इसके अंदर कई प्लैनेट्स जाकर के समा जाते हैं, साइज बहुत बड़ा होता है, ठीक है। So option second is correct.
अगला सवाल है कि महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2022 में 25 किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक किसने जीता? ठीक है, सो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Which option is correct? MC Mary Kom, Pinki Jangra, Sarjubala Devi, Nikhat Zareen. हो सकता है राहुल कि मे भी कोई क्वेश्चन मिस हो गया हो, ठीक है, मिस हो गया हो सकता है कोई मिस हो गया हो, तो इसी वजह से ये साइंस का क्वेश्चन डालने का प्रयास किया गया। और यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है आपने सभी ने पढ़ा होगा, निखत जरीन। तो इन्होंने अपने प्रतिद्वंदी को फाइव जीरो से डिफीट किया था, ठीक है, फाइव जीरो से इन्होंने डिफीट किया था अपने प्रतिद्वंदी को। और यहाँ पे जो सही आंसर है that is option four is correct. और ये जो हुआ था ये कहाँ पे हुआ था? इस्तांबुल, आपने पढ़ा होगा, ठीक है, कि ये हुआ था आपके तुर्क टर्की में, ठीक है। सो ये जो इवेंट है प्रतिस्पर्धा स्पर्धा है ये टर्की में हुई थी और यहाँ पे निखत जरीन जो है फाइव जीरो से सामने वाले प्रतिद्वंदी को पराजित करके वो गोल्ड मेडल जीत के आई है, ठीक है। अगला सवाल, मई 2022 में, और इंडिया को अगर पूछा जाता है कि इंडिया इसमें कौन से नंबर पे था, तो इस इंडिया इसमें मैं अगर बात करने जाऊं तो India was on on fourth position, ठीक है। तो अगर मेडल्स में देखा जाए तो इंडिया फोर्थ पोजीशन था मेडल टैली में, और तुर्की Turkey was on first position, तो मेडल टैली में टर, जो है तुर्की पहली पोजीशन पर और इंडिया फोर्थ पोजीशन पर। अगला सवाल, मई 2022 में ग्रीस में बारहवीं अंतर्राष्ट्रीय कूद बैठक में स्वर्ण पदक किसने जीता है? ठीक है, सो इसका सही आंसर बताएगा जरा कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। मई 2022 में ग्रीस में बारहवीं अंतर्राष्ट्रीय कूद बैठक में स्वर्ण पदक किसने जीता? सतीश कुमार, सौरभ देसाई, मुरली श्रीशंकर या फिर Soumyapad Mohanty. So which option is correct? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? निम्नलिखित में से किसको टिक करने जाएंगे? और यहाँ पे जो करेक्ट आंसर याद रखिएगा that is Murali Shankar is the right answer, ठीक है। सो जो मुरली शंकर होगा वो करेक्ट होगा। अगला सवाल है, in which state PM Narendra Modi has inaugurated the world's first nano urea liquid plant, ठीक है। तो पूछा यह गया है कि किस राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दुनिया के पहले नैनो यूरिया तरल संयंत्र का उद्घाटन किया है? राजस्थान है, गुजरात है, हरियाणा है, उत्तर प्रदेश है। निम्नलिखित में से किस ऑप्शन को टिक करेंगे? वन होगा, टू होगा, थ्री होगा या फिर four. Which option is correct? ठीक है, सो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर याद रखिएगा Gujarat is the right answer, ठीक है, Gujarat is the right answer, ठीक है। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Raut Nacha is a folk dance related to which of the following state. तो अभी हाल ही में आ, किस स्टेट में राउत नाचा जो है फोक डांस जो है फेस्टिवल सेलिब्रेट किया है? हम लोग दो पढ़ते हैं कैंडिडेट, ठीक है, एक रहता है आपका राउत नाचा और दूसरा हम लोग देखते हैं काफी पॉपुलर है that is are Rauf. तो एक आपने राउफ पढ़ा होगा, तो राउफ सभी जानते हैं कि ये कहाँ का है, जम्मू कश्मीर का है, ठीक है। अब राउत नाचा की अगर बात करोगे बच्चों तो देखो असम का जो हम लोग पढ़ते हैं कौन सा है, Bihu, that is very popular, ठीक है।
बिहार का तो हम लोग देखते हैं मधुबनी है, ठीक है, सो ये काफी पॉपुलर है, ठीक है, मधुबनी काफी पॉपुलर रहता है। और राजस्थान का हम लोग देखते हैं कौन सा, तो कलबेलिया, घूमर, ये राजस्थान का है, ठीक है। तो अब आपके पास एक ही ऑप्शन बच गया, वो कौन है, छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ का कौन सा है, राउत नाचा, ठीक है, छत्तीसगढ़ का जो है राउत नाचा। So option four is the right answer. अगला सवाल है, आसाम का तो बिहू है, आसाम से कैसे गलती कर सकते हैं, ठीक है, बिहू फेस्टिवल भी है, बिहू डांस भी है, ठीक है। एक वहां पे और फेस्टिवल होता है जिसका नाम होगा नौकाही, आपने पढ़ा होगा नौकाही आसाम का, पूरी फेस्ट जो आसाम का है सो एक है बिहू और दूसरा नहीं, उड़ीसा का नौकाही है, उड़ीसा का नौकाही है और पूरी पूरी फेस्टिवल आसाम का बिहू है। अगला सवाल है, मैरी कॉम को निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया? मैरी कॉम, ठीक है, पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, और याद रखेगा इनको ये सभी पुरस्कार दिए जा चुके हैं, ठीक है। सो ये पद्म विभूषण भारत का सेकेंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड, ठीक है, भारत रत्न सबसे पहला है और it is the second highest civilian award, ठीक है। तो ये द्वितीय भारत का सबसे बड़ा पुरस्कार है और ये इनको दिया जा चुका है। दूसरा है आपका कौन सा, पद्म भूषण, तीसरा है पद्मश्री। सो सही आंसर ऑप्शन फोर। अगला सवाल है कि where is the headquarter of the badminton world federation, so B W F located. तो विश्व बैडमिंटन महासंघ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? चाइना, जापान, मलेशिया, सिंगापुर। जरा बताइएगा कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। आप निम्नलिखित में से किस ऑप्शन के साथ जाएंगे और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है Malaysia is the right answer, ठीक है। So Malaysia is the correct option, ठीक है। चलिए अगला सवाल, निम्नलिखित में से किसने अ नेशन इन मेकिंग जो है पुस्तक लिखी हुई है? काफी इंपॉर्टेंट सवाल है, जरा बताइएगा कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा अ नेशन इन मेकिंग पुस्तक लिखी गई? मदन मोहन मालवीय, ठीक है, मदन मोहन मालवीय जिन्होंने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की थी, बीएचयू की। सुरेंद्र नाथ बनर्जी साहब, ठीक है, जो कि आपके आईएनसी में भी काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया और ये ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने अंग्रेजों के समय में सिविल सर्विसेज को क्वालिफाई किया था, लेकिन बाद में डिस्क्वालीफाई कर दिया गया था इनको कुछ एज के इश्यू की वजह से, ठीक है। फिरोज साहब मेहता साहब और उसके बाद है गोपाल कृष्ण गोखले साहब, ठीक है। तो ये जो बुक है जिसका नाम है a nation is making, that is right by the Surendra Surendra Nath Banerjee is the right answer, ठीक है। सो ऑप्शन सेकंड इज करेक्ट. अगला सवाल है, क्वेश्चन में पूछा गया है कि रक्षा उच्च अनुसंधान संस्थान जिसका नाम है दिहार, तो दिहार कहाँ पर स्थित है? So the defence institute of high altitude research Dihar is located in which city? Pune, New Delhi, Leh या फिर एजिमाला, ठीक है। सो इस ऑप्शन का करेक्ट आंसर क्या होगा? वन होगा, टू होगा, थ्री होगा या फिर four, which option is correct? और यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है that is the Leh is the correct option, ठीक है। अगला सवाल है कि Indian railway network connects about how many station? Twelve thousand, fourteen thousand, eight thousand और टेन और टेन थाउजेंड। तो भारतीय रेलवे नेटवर्क लगभग कितनी स्टेशनों को जोड़ने का काम करता है? तो भारतीय रेलवे के देखो बारे में हम लोग पढ़ते हैं इस समय वर्ल्ड की अगर सबसे बड़ी रेलवे नेटवर्क है तो हम लोग देखते हैं यूएसए है, चाइना है। यूएसए चाइना के बाद हम लोग देखते हैं कौन सा, रसिया, और रसिया के बाद जो आता है आपका इंडिया। तो इंडिया इस समय विश्व का फोर्थ लार्जेस्ट नेटवर्क है, फोर्थ लार्जेस्ट नेटवर्क है, ठीक है। और एम्प्लॉयमेंट देने के मामले में भारत में सबसे बड़ा है, ठीक है। तो ये जो टोटल स्टेशनों को कनेक्ट करता है ये कितना है, that is option third is correct, total 8000, याद रखिएगा 8000। और बाकी आप सभी जानते हैं कि सबसे लॉन्गेस्ट जो इस समय हमारा रेलवे ट्रेन है ये डिब्रूगढ़, ठीक है, डिब्रूगढ़ को हम लोग पढ़ते हैं ना। और दूसरा हम लोग पढ़ते हैं सबसे लंबी जो ट्रेन है डिब्रूगढ़ है, विवेक एक्सप्रेस है ना, डिब्रूगढ़ टू कन्याकुमारी देखते हैं हम लोग विवेक एक्सप्रेस। सबसे लंबा प्लेटफॉर्म इस समय गोरखपुर यूपी में है, ठीक है, ये भी हम लोग देखते हैं। अब देखो अगर अ, इंडिया में देखा जाए कि इंडिया में सबसे लंबा आपका जो रेलवे नेटवर्क है तो यूपी जो है हमारा, याद रखिएगा लॉन्गेस्ट आप बोलेंगे दैट इज द लॉन्गेस्ट या लार्जेस्ट रेलवे नेटवर्क, ठीक है। तो जो सबसे बड़ा रेलवे, रेलवे नेटवर्क है वो इस समय यूपी का है, और जो इंडिया में टोटल स्टेशंस कनेक्ट होती है 8000, ठीक है। चलिए अगला सवाल, क्वेश्चन पूछा गया है कि in which of the following state या union territories that is a Jarawa tribe is reside, ठीक है। तो पूछा गया है कि भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में या किस केंद्र शासित प्रदेश में आपकी ये जो जनजाति है जिसका नाम है जारवा जनजाति, ये निवास करती है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश होगा, लक्षद्वीप होगा, छत्तीसगढ़ होगा, अंडमान एंड निकोबार होगा। सो आप इसमें से किस ऑप्शन को टिक करने जाएंगे, 1 हो जाएगा, 2 हो जाएगा, 3 हो जाएगा या फिर 4। और इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर याद रखिएगा that is option 4 is the right answer, Andaman and Nicobar is the correct option, ठीक है, Andaman Nicobar is the correct option. अगला सवाल है, देखिएगा प्रॉपर तरीके से पढ़िएगा। क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि which among the following passes and their locations are not correctly matched, ठीक है। तो जो भी है आपको ये दिए गए हैं, ये सभी आपको पासेस दिए गए हैं, दर्रे दिए गए हैं, ठीक है, और उनकी लोकेशंस दी गई है। तो निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है, ये पूछा गया है कि which is not correctly match, ठीक है। सो नॉट करेक्टली मैच आपको बताना है। तो पहला है बोजिला, जोजिला पास एंड बुर्जिला पास जम्मू कश्मीर का। दूसरा दिया गया है बारालाचाला और, अ, लापचाला एंड सिपकिला उत्तराखंड का। फिर नीतीला पास है जो आपके लिपुलेख, अ, हिमाचल प्रदेश में लिखा गया है, और नाथुला पास। तो इसमें से जो करेक्ट नहीं है, ठीक है, वो पूछा गया नॉट करेक्ट, तो दैट इज अ सेकेंड, ठीक है, और अनदर इज द थर्ड, यानी कि हिमाचल प्रदेश नीतीला पास और लिपुलेख, ठीक है। सो ये जो नीतीला पास है और लिपुलेख की अगर मैं बात करने जाऊं सो आई होप कि देखते हैं कि ये जो पाया जाता है आपके सिक्किम वाले, अ, सॉरी उत्तराखंड वाले एरिया में हम लोग देखते हैं नीतीला पास को, लिपुलेख को, ठीक है। और इंटरचेंज आपको करना पड़ेगा, ठीक है, इंटरचेंज ही करना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है। तो ये इस तरीके से करेक्ट हो जाएगा। So second and third both are wrong, ठीक है। अगला क्वेश्चन, चंडीगढ़, अ, जो सिटी है इज ऑल्सो नोन एज, जो चंडीगढ़ शहर निम्नलिखित में से किसके नाम से जाना जाता है, इसको हम लोग किस शहर के नाम से जानते हैं। पीसफुल सिटी है, the city of beauty, the city, uh, beautiful, the cleanest city है, या फिर द स्मार्टेस्ट सिटी। तो चंडीगढ़, ठीक है, निम्नलिखित में से किस ऑप्शन के साथ जाएंगे, 1 होगा, 2 होगा, 3 एंड 4। तो यहाँ पे इसको जो बोला जाता है The beautiful city, option second is correct, ठीक है। अब देखो मिस्टर डोंग आ चुके हैं, डोंगरेला के बोल रहे हैं सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए। जो भी बच्चे देख रहे हैं like the session and share the session. बाकी इस समय जो Testbook का पास है 18 मंथ का, याद रखिएगा जो Testbook पास है ये इस समय अवेलेबल है ओनली एंड ओनली वन सिक्सटी रुपये, थ्री सिक्सटी रुपये में, याद रखिएगा। और इस एक Testbook पास की मदद से आप डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम के मॉक टेस्ट दे सकते हैं। सो यूज कीजिए coupon code S K T pass to get the maximum discount, ठीक है। अगला क्वेश्चन, भारत में सड़क नेटवर्क को भारत में कितने प्रकार में वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। तो देखो एक हम लोग पढ़ते हैं सबसे पहले तो कौन से, नेशनल हाईवे हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। नेशनल हाईवे के बाद फिर हम लोग पढ़ते हैं स्टेट हाईवे, स्टेट हाईवे के बाद फिर हम लोग देखते हैं अर्बन रोड या फिर डिस्ट्रिक्ट रोड, आपने ये भी सुने होंगे ना, डिस्ट्रिक्ट रोड हम लोग सुनते हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद हम लोग देखते हैं कौन से रूरल रोड, यानी कि जो ग्रामीण क्षेत्र आते हैं ना, ग्रामीण क्षेत्र, आपने देखा होगा कि इन सब के लिए अलग-अलग हम लोग कलर्स का भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, अलग-अलग कलर्स का भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो हमने देखा होगा कि ये रूरल मतलब विलेज की हम लोग बात, बात कर रहे हैं यहाँ पर, जो विलेज के रोड्स होते हैं जैसे प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, इसके तहत जो बनाए जा रहे हैं। तो टोटल जो कैटेगराइजेशन है वो कितने, चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। और इंडिया को अगर हम लोग वर्ल्ड में देखने जाएंगे तो वर्ल्ड में याद रखिएगा जो सबसे टॉप पर है इस समय दैट इज अ चाइना, ठीक है। रोड नेटवर्क के मामले में चाइना सबसे टॉप पर है। और सेकंड में इस समय इंडिया आ चुका है, ठीक है, इंडिया आ चुका है वर्ल्ड में रोड नेटवर्क के मामले में। और भारत में देखा जाएगा तो याद रखिएगा महाराष्ट्र सबसे लार्जेस्ट रोड नेटवर्क है। अगर कभी पूछा गया कि जो लार्जेस्ट आपका रोड नेटवर्क है ये निम्नलिखित में से कहाँ पर है, तो आप इसके, इसका, इसका सही आंसर क्या टिक करेंगे, दैट इज महाराष्ट्र, ठीक है। अगला सवाल है, Kudankulam nuclear power plant is located in, ठीक है। तो आपको बताना है कि ये जो कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र है ये निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है, गुजरात में, उत्तराखंड में, तमिलनाडु में या मध्य प्रदेश में। तो इसका सही आंसर क्या होगा, which option is correct. Border road को बेटा शामिल नहीं किया जाता क्योंकि जो दिलीप कुमार एक्चुअली में बॉर्डर रोड होता है ना वो ऐसे जनरल पर्पज के लिए हम लोग इस्तेमाल नहीं करते, ठीक है। तो स्पेसिफिक सिचुएशंस के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आप वहाँ पे जनरल पैसेंजर जो या पब्लिक व्हीकल्स होती हैं या फिर आपका जो कैरियर गुड्स होते हैं उनको ऐसे लेके तो नहीं जा सकते, तो उनको ऐसे हम लोग इंक्लूड नहीं करते इसमें। सिर्फ ये चार ही कैटेगरी इंक्लूड करते हैं, नेशनल हाईवे जो राष्ट्रीय राजमार्ग हैं, जो राज्य के राजमार्ग होते हैं वो, और उसके बाद जो जिले में बनाए जाते हैं डिस्ट्रिक्ट, और उसके बाद विलेजेस को, ठीक है। इसका जो सही आंसर है that is option three is correct, ठीक है। कुडनकुलम, तो एक तो हम लोग पढ़ते हैं कुडनकुलम और दूसरा हम लोग पढ़ते हैं कलपक्कम, ठीक है, कलपक्कम याद रखिएगा। और ये दो हैं हमारे पास, यानी कि तमिलनाडु में दो आपके स्थित हैं। और टोटल अगर पूछे जाएंगे टोटल इन इंडिया कि टोटल भारत में कितने हैं, तो टोटल अगर मैं इंडिया में बात करने जाऊंगा so there are total how many, seven nuclear power plant, ठीक है। तो टोटल इंडिया में कितने हैं याद रखिएगा, there are total seven nuclear power plant. और यस तमिलनाडु में देखे जाएंगे तो दो हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन में अब आपको क्या दिए गए हैं यहाँ पर कि आ, मैच द लिस्ट दी गई है, ठीक है। सो दो है यहाँ पर ऑप्शन मैच द लिस्ट में, दोनों को प्रॉपर मैच करिए और बताइए कि सही आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से किसको टिक करने जाएंगे, वन होगा, टू होगा, थ्री होगा या फिर फोर। हाँ, टोटल सिक्स है, बट जो सेवेंथ है याद रखिएगा इस समय ऑलरेडी अंडर गोइंग कंस्ट्रक्शन है जो यूएसए की मदद से बनाया जा रहा है दिलीप, ठीक है। तो अब जो टोटल हम लोग टिक करेंगे, कितने टिक करेंगे, देर आर टोटल सेवन, ठीक है, देर आर टोटल सेवन। छह तो काफी समय हो गया, पुराना टाइम था छह को, ठीक है। सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं ट्रॉम्बे या तारापुर वाला महाराष्ट्र का। पुलिकट, सो आई होप कि एवरीवन नो अबाउट इट कि जो पुलिकट है ये कहाँ पे पड़ती है, आंध्र प्रदेश में पड़ती है। वुलर तो सभी को मालूम होगा कि ये पड़ती है कहाँ पर, जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। और लोकटक कहाँ पे पड़ती है, तो ये पड़ती है मणिपुर में। तो अब आई होप कि एक चीज तो क्लियर है कि एक ही बात करूंगा तो ए मैच हो रहा है थ्री के साथ, बी को देखने जाऊंगा तो बी मैच हो रहा है किसके साथ, वन के साथ। अब लोनार लेक सभी जानते हैं कि ये आपकी होती है कौन सी, क्रेटर लेक, लोनार। लोनार कहाँ पर है, महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र मतलब बोले तो फोर्थ ऑप्शन। और जो डी बचा लोकटक वाला, ये किसके साथ चला जाएगा, ये चला जाएगा सेकंड के साथ। सो three one four two, three one four two कहाँ पर है, सो आई होप कि option three is the right answer आपको दिख गया होगा। तो इसमें जो सही आंसर हो जाएगा थ्री इज करेक्ट, ठीक है। अगला सवाल है which of the following dam is also known as the Pong dam. तो निम्नलिखित में से किस डैम को हम लोग पोंग डैम के नाम से भी जानते हैं। अब ये जो पोंग डैम होता है एक्चुअली में दैट इज बिल्ट ऑन, ये किस पे बना हुआ है, दैट इज बिल्ट ऑन, याद रखिएगा ब्यास रिवर। तो जो ब्यास नदी के बारे में अगर आपने पढ़ा है तो ये ब्यास नदी पे बना हुआ है, that is built on Beas river. और ब्यास रिवर की अगर मैं बात करने जाऊं तो आप सभी को मालूम है कि इसका जो ओरिजिन होता है ये आपके कहाँ से होता है, रोहतांग पास के आसपास, ठीक है। जो रोहतांग हम लोग पास देखते हैं हिमाचल प्रदेश का, तो रोहतांग पास के आसपास होता है हिमाचल प्रदेश से, और ये जाकर के मर्ज हो जाती है किसके साथ, सतलज के साथ, ठीक है। तो इसका जो मर्जर होता है वो किसके साथ होता है, सतलज के साथ। तो इस सतलज के साथ मर्ज हो जाती है और इस पर आपका एक डैम बनता है जिसका नाम क्या होता है, that is a Pong dam. तो हीराकुंड डैम तो इसको बोल नहीं सकते, ठीक है, टेहरी डैम डैम नहीं बोल सकते क्योंकि जो टेहरी हीराकुंड डैम है ये आपका बना हुआ है किस पे, that is built on the Mahanadi, तो ये बना हुआ है महानदी पे, ठीक है। और टेहरी जो सबसे हाईएस्ट डैम है ये बना हुआ है भागीरथी पे, ठीक है। सो आप इसको भी नहीं टिक कर पाएंगे, ठीक है। तो अब आपके पास दो ही ऑप्शन है, गांधी सागर या फिर महाराणा प्रताप। तो इसका जो सही आंसर है that is option three is correct, और ये आपका नर्मदा परियोजना का पार्ट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन में पूछा गया कि which of the following national park is located in Tamil Nadu. तो तमिलनाडु में निम्नलिखित में से कौन सा लोकेटेड है, तो इसका सही आंसर बताएगा जरा, नगर होल है, कुमार कोम है और मुदुमलाई है या फिर पेरियार है। सो पेरियार, केरल, नगरहोल डेफिनेटली आपने पढ़ा होगा। ऑप्शंस देख के आंसर आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। सो जरा बताइएगा कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से किसको टिक करने जाएंगे, ठीक है, वन होगा, टू होगा, थ्री होगा या फिर फोर। सो गाइस इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है that is the option second is the right answer, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग जो करेक्ट आंसर टिक करने जाएंगे that is the option yes second is the right answer, ठीक है। सो यहाँ पे जो करेक्ट है याद रखिएगा second is correct, that is a Mudumalai national park is the right answer, ठीक है, मुदुमलाई, ठीक है। अगला सवाल है कि जो मटकी है निम्नलिखित में से किस राज्य का लोकप्रिय नृत्य है? मटकी काफी पॉपुलर है मटकी, ठीक है। तो राजस्थान का तो नहीं है, घूमर और अलबेलिया कालबेलिया की हम लोग बात करते हैं, बिहार का भी नहीं है, ठीक है। सो मटकी ये जो पॉपुलर है याद रखिएगा that is related to Madhya Pradesh. So इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा that is option second is the correct, ठीक है। सो यहाँ पे जो सही आंसर टिक करने जाएंगे second is the right answer. तो मलखंभ आपने यहाँ पे स्पोर्ट एक्टिविटी देखी होगी, राज्य का खेल, और मटकी जो है यहाँ का लोक नृत्य, ठीक है। अगला क्वेश्चन है भारत के मिसाइल मैन के रूप में किसे जाना जाता है? Who is called the missile man of India? तो निम्नलिखित में से किसको हम लोग मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं? सो एक ही पर्सन है जिनको मिसाइल मैन बोलते हैं, that is mister APJ Abdul Kalam, ठीक है। एपीजे अब्दुल कलाम तो ये हमारे देश के मिसाइल मैन भी है और सभी को मालूम है कि एलेवेंथ प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं, was eleventh president of India, तो भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति भी रह चुके हैं, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा जरा, क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि for which sport is Ganpat Rai stadium in Hotwar Jharkhand famous, ठीक है। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि झारखंड के होटवार में गणपत राय स्टेडियम किस खेल के लिए प्रसिद्ध है? क्रिकेट, हॉकी, कुश्ती, जिम्नास्टिक। इस ऑप्शन में से आप किस ऑप्शन के साथ जाएंगे, वन के साथ, टू के साथ, थ्री के साथ या फिर फोर के साथ? और इस क्वेश्चन का देखिए जो करेक्ट आंसर है that is option four is correct, ठीक है। सो जी यहाँ पर सही आंसर हम लोग टिक करने जाने जाएंगे, यानी कि जो राइट आंसर टिक करने जाएंगे उसका सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन फोर इज करेक्ट, ठीक है। अगला सवाल है, क्वेश्चन पूछा जा रहा है किस अखबार ने दो सूखे ठिक्कड़ रोटी, एक गिलास पानी और हर संपादकीय लिखने पर दस वर्ष की कैद के भुगतान के साथ संपादक के पद से एक विज्ञापन दिया था, ठीक है। तो केसरी, स्वराज, वंदे मातरम या फिर काल। ये हिस्ट्री का काफी इंपॉर्टेंट सवाल है कि कौन सा ऐसा न्यूज़पेपर था जिसने एडवर्टाइजमेंट दिया था एक एडिटर की पोस्ट के लिए कि अगर कोई व्यक्ति एडिटर की पोस्ट के लिए आता है तो उसको दो, दो सूखी चपाती दी जाएंगी, टिक्कड़ दिए जाएंगे, टिक्कड़ मतलब रोटी दी जाएंगी, एक गिलास पानी दिया जाएगा, ठीक है, और हर संपादकीय लिखने पर उसको दस वर्ष की कैद दी जाएगी, ठीक है। तो एक्चुअली में ये अंग्रेजी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए एक बहुत बड़ी सीख थी और ये जो दिया था किसके द्वारा, स्वराज के द्वारा, ठीक है। सो इसका जो सही आंसर याद रखिएगा that is option second is correct, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन में पूछा गया है कि भारतीय सेना के दक्षिणी कमांड का मुख्यालय कहाँ पर है। सो साउदर्न का पूछा जा रहा है, साउदर्न का जरा बताइएगा कि जो मुख्यालय है कहाँ पर स्थित है, पुणे में, उधमपुर में, लखनऊ में या फिर जयपुर में। सो आप निम्नलिखित में से किस ऑप्शन को टिक करने टिक करने जाएंगे, वन होगा, टू होगा या फिर थ्री। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है, साउदर्न कमांड जो है आपका कहाँ पर स्थित है, पुणे में स्थित है ना, ठीक है, साउदर्न कमांड है और वो भी किसका पूछा गया, भारतीय नौसेना का, ठीक है। सो ये आपका स्थित है, याद रखिएगा पुणे में, ठीक है। अगला सवाल है, क्वेश्चन पूछा गया है कि in 2019 India's first corporate train was launched on the which route, ठीक है, भारत की सबसे पहली प्राइवेट ट्रेन किस रूट पर लॉन्च की गई। तो देखिए सबसे फर्स्ट प्राइवेट की अगर मैं बात करने जाऊं, फर्स्ट प्राइवेट, तो उस फर्स्ट प्राइवेट ट्रेन भी पढ़ी होगी आपने और फर्स्ट प्राइवेट रेलवे स्टेशन भी हमने पढ़ा होगा कि भारत का जो सबसे पहला प्राइवेट रेलवे स्टेशन है, I hope you everyone know about it, that is a Habibganj, ठीक है, लेकिन इसका नाम अभी बदल करके रानी कमलापति कर दिया गया है, ठीक है। सो ये जो हो चुका है रानी कमलापति, ये भारत का पहला प्राइवेट रेलवे स्टेशन था और ये जो थी इसका नाम क्या था, तेजस। अब जो तेजस ट्रेन है ये निम्नलिखित में से किस रूट पर चलती है, तो तेजस की अगर बात करोगे तो किस पे चलता है, लखनऊ दिल्ली, ठीक है। तो याद रखिएगा लखनऊ दिल्ली रूट पर चलने वाली भारत की सबसे पहली कौन सी ट्रेन है, प्राइवेट ट्रेन है, फर्स्ट प्राइवेट ट्रेन। और फर्स्ट प्राइवेट ट्रेन से ही मतलब यहाँ पे क्या है, कॉर्पोरेट का पूछा गया तो कॉर्पोरेट कॉर्पोरेट शब्द का ही मतलब है कि प्राइवेट है, ठीक है। तो जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन वन इज करेक्ट, ठीक है। अगला सवाल, recently the term Bruce has been in news widely, it is, तो पूछा गया है कि हाल ही में जो ब्रूस शब्द है ये काफी व्यापक रूप से न्यूज में रह रहा है या समाचारों में चर्चित रह रहा है, तो ये निम्नलिखित में से क्या है, एक फोक डांस है या कोई पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप है या फिर एक फेस्टिवल है या फिर किसी लोकेशन का नाम है, ठीक है, किसी लोकेशन का नाम है। तो जरा बताएगा कि किस ऑप्शन के साथ जाएंगे, वन होगा, टू होगा, थ्री होगा या फिर फोर। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है that is option second is correct. तो एक पर्टिकुलर वल्नरेबल ट्राइब है जिसका नाम क्या है, याद रखिएगा ब्रुस, ठीक है। अगला सवाल है, क्वेश्चन में देखिए आपको मैच द कॉलम दिए गए हैं, सो इनमें तो देखो थोड़ा सा आपने समय देना पड़ेगा, इनमें जल्दबाजी नहीं चलेगी, ठीक है, इसमें समय देंगे तभी आप आसानी से आंसर को टिक कर पाएंगे, ठीक है। तो ये कुछ आपको चोटियों के नाम दिए गए हैं, ठीक है, यहाँ पर चोटी, चोटियों के नाम दिए गए, पर्वत चोटी, चोटियों के, और यहाँ पर उनके डिस्ट्रिक्ट दिए गए हैं। लेकिन ये जितने भी हैं मोस्टली सभी के सभी आपके राजस्थान के हैं, तो अगर आपने राजस्थान का थोड़ा बहुत सा पढ़ा हुआ है पार्ट तो आप आंसर कर पाएंगे, अदरवाइज इतना आसान नहीं होगा, ठीक है। सो शेर, जयगढ़ और रघुनाथगढ़ और कुंभलगढ़, ठीक है। और इसका जो सही आंसर है that is option four is correct कि जो शेर है ये सिरोही में है, ठीक है। और जयगढ़ की अगर मैं बात करने जाऊं तो ये पड़ता है कहाँ, शेर जो पड़ता है सिरोही में, और जयगढ़ जो है आपका ये पड़ता है जयपुर में, और जो रघुनाथगढ़ है, रघुनाथगढ़ आपका पड़ता है कहाँ पर, सीकर में, और जो लास्ट है कुंभलगढ़ ये पड़ता है राजसमंद में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस शहर में को गुलाबी शहर के नाम से जाना जाता है? पिंक सिटी। तो pink city that is very popular और सेकेंड हेरिटेज साइट भी है, इंडियाज सेकेंड हेरिटेज साइट, ठीक है। तो इसको हेरिटेज सिटी कह सकते हैं, second heritage city after Ahmedabad. तो अहमदाबाद के बाद जो दूसरी आपकी हेरिटेज सिटी है that is a Jaipur. I hope you everyone know about it. Jaipur चार हेरिटेज सिटी है, एक अहमदाबाद को पढ़ते हैं, फिर हम लोग जयपुर को पढ़ते हैं, फिर ओरछा एंड देन ग्वालियर। तो इसका जो सही आंसर है that is option four is correct, ठीक है। अगला सवाल है कि ब्रिटिश काल के दौरान ग्रैंड ट्रंक रोड निम्नलिखित में से कौन से स्थान को जोड़ती थी? तो देखिए ये एक्चुअली में जो जीटी रोड है, हम लोग इसको देखते हैं जीटी रोड को, और ये जो जीटी रोड है इसका एक और नाम हुआ करता था, it was known as the Sadak e Azam. नाम क्या था इसका? सड़क ए आजम नाम दिया जाता था। तो ये जो सड़क ए आजम है that was build by the Sher Shah Suri. तो ये शेर शाह सूरी के द्वारा बनाई गई थी, ठीक है। और ये जोड़ने का जो काम करती थी कोलकाता से Peshawar, option three is the right answer, ठीक है। It was build by the Sher Shah Suri, ठीक है। एक सूरी डायनेस्टी का एक सेकेंड अफगान किंगडम आता है भारत में, जब हुमायूं पंद्रह साल के लिए कहाँ चला जाता है, ईरान चला जाता है या भगा दिया जाता है, ठीक है। तो शेरशाह सूरी के द्वारा डिफीट किया जाता है हुमायूं को बैटल ऑफ चौसा और बैटल ऑफ बिलग्राम या कन्नौज में, और फाइनली वो एग्जाइल की स्थिति में पंद्रह साल बिताता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भारत का पहला परमाणु संयंत्र कौन सा है? तो इसका सही आंसर आप क्या टिक करेंगे, which is the first atomic power station in India. तो इसका सही आंसर बताइएगा जरा। काकरापार परमाणु होगा, ठीक है, मद्रास परमाणु ऊर्जा संयंत्र होगा, राजस्थान परमाणु ऊर्जा संयंत्र होगा, तारापुर होगा। तो भारत का प्रथम पूछा गया है, अभी हमने पढ़ा था कि टोटल जो है सिक्स प्लस वन हो चुके हैं, ठीक है। तमिलनाडु के दो देख लिए थे, एक हमने कुडनकुलम और एक कलपक्कम हमने देखा था, और ये ऑलरेडी डिस्कस हुआ था हमारा कि जो तारापुर है जिसको हम लोग ट्रॉम्बे पावर स्टेशन बोलते हैं, that is located in Maharashtra Mumbai, तो मुंबई में आपको ये मिल जाएगा। ये भारत का सबसे पहला है, ठीक है। अगला सवाल है कि विश्व की सबसे ऊंची झील में एक है जो सिक्किम में स्थित है, ठीक है। सिक्किम में विश्व की सबसे ऊंची झीलों में से एक झील है जो सिक्किम में स्थित है हमारी, ठीक है। जरा बताइएगा कि इसका सही आंसर क्या होगा, निम्नलिखित में से किसको टिक करने जाएंगे, वन होगा, टू होगा, थ्री होगा या फिर फोर। और इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है that is option one is the right answer, ठीक है। That is Guru Dongmar, ठीक है, lake is the correct option, ठीक है। So option one is the right. अगला सवाल कि चित्र क्या पूछा गया, चित्रकूट जो वाटरफॉल है ये निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है?
अब देखो एक चित्रकूट एरिया भी है, एक्चुअली में काफी पायस लोकेशन माना जाता है, that is located in Uttar Pradesh, Bundelkhand, Bundelkhand area में लोकेटेड है चित्रकूट, ठीक है। और यहाँ पे क्या पूछा गया, वाटरफॉल पूछा गया, और ये जो वाटरफॉल है आपका that is located in Chhattisgarh, ठीक है। सो ऑप्शन थ्री इज करेक्ट, ठीक है, ऑप्शन थ्री इज करेक्ट। अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते गाइस। यहाँ पर एक कोर्स के बारे में इंफॉर्मेशन है आपका बिहार एसएससी सीजीएल का, कि आप में से कोई भी कैंडिडेट बिहार एसएससी सीजीएल की तैयारी कर रहा है तो आप इस कोर्स को एनरोल कर सकते हैं। 360 डिग्री एग्जाम प्रिपरेशन कराई जाती है, यूज कीजिए coupon code S H I V K T to get the maximum discount. हाँ, अब क्वेश्चन देखिएगा और बताइएगा जरा कि इसका सही आंसर क्या होगा। आपको इस ऑप्शन को टिक करेंगे। महिलाओं द्वारा पहनी जाने वाली पानो भाजू नामक पारंपरिक पोशाक भारत के किस राज्य से संबंधित है? <clears throat> दिलीप, राहुल, क्षितिज, चलिए काफी लोगों के आंसर आ रहे हैं। सभी लोग तुक्के नहीं दे रहे हैं, सभी के तुक्के कुछ के सही भी है आंसर, ठीक है। सो बाकी के तुक्के पर हमें ध्यान नहीं देना है, हमें अपने तुक्के पर ध्यान देना है, ठीक है, क्योंकि हमें अपना सिलेक्शन चाहिए, दूसरे के सिलेक्शन के लिए नहीं हमें चिंता करनी है ना, क्योंकि हम बहुत बड़े समाज सेवी नहीं बन जाए। सो इसका जो सही आंसर है Goa is the correct option, ठीक है, Goa is the correct option. तो आपने देखा होगा गोवा जो पानो भाजू से जुड़ा हुआ है। एक हम लोग दूध सागर वाटरफॉल के बारे में भी पढ़ते हैं, वाटरफॉल जो है वो यहाँ से ही जुड़ा हुआ है आपका गोवा। सबसे लीस्ट एरिया है, सबसे छोटा राज्य आप सभी जानते हैं, ठीक है, और सबसे लीस्ट इसकी कोस्टल बाउंड्री भी है, सबसे छोटी समुद्र तटीय सीमा रेखा भी है गोवा की नौ राज्यों में से, ठीक है। और गोवा की कैपिटल तो आप सभी जानते हो पणजी, दृश्यम दृश्यम मूवी देखी होगी तो इसकी कैपिटल जो है पणजी, ठीक है। चलिए, सो सही आंसर ऑप्शन फोर। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है? Which of the following is a classical dance form of Andhra Pradesh? Kathakali, Bharatanatyam, Odissi या कुचिपुड़ी, ठीक है। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? वन होगा, टू होगा, थ्री होगा या फिर four? Which option is correct? तो निम्नलिखित में से किस ऑप्शन की ओर जाएंगे? कथकली की ओर, भरतनाट्यम की ओर, ओडिसी या कुचिपुड़ी? और इसका जो सही आंसर है that is option four is correct. तो आंध्र प्रदेश का पूछा गया है, ठीक है, और बाकी तो बताने की जरूरत नहीं है। आप देखो ओडिसी तो क्लियर सी बात है कि ओडिशा का ही होगा, और भरतनाट्यम जो हम लोग लिखने जाएंगे तमिलनाडु का हो जाएगा, और कथकली कहाँ का हो जाएगा? केरल का हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल है कि भारत के लिए संविधान सभा का विचार पहली बार निम्नलिखित में से किसके द्वारा रखा गया था? तो ये जो आइडिया रखा जाता है एम एन रॉय के द्वारा। आई होप कि इसका, चलिए विनोद यादव साहब ने इसका सही आंसर ठीक कर दिया, विनोद राय। और 1934 में इन्होंने आइडिया दिया था। तो एक तो इन्होंने आइडिया दिखा दिया था, याद रखिएगा, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का, और दूसरा याद रखिएगा जो सीपीआई है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, 1920 में ताशकंद में इसकी स्थापना इन्होंने ही की थी। और एक हम लोग प्लान भी देखते हैं जिसका नाम था पीपल्स प्लान, याद रखिएगा भारत की इकोनॉमी को डेवलप करने के लिए जो पीपल्स प्लान है ये भी किसके द्वारा दिया जाता है? एम एन रॉय। तो एम एन रॉय के ये तीन कॉन्ट्रीब्यूशन याद रखिएगा, people's plan, communist party of India की स्थापना और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का आइडिया, ठीक है, ये मानवेंद्र नाथ रॉय के द्वारा ही दिया गया था, ठीक है, ऑप्शन फोर इज करेक्ट, ठीक है। अगला सवाल है, क्वेश्चन में पूछा गया है कि द फेमस फुटबॉलर जो लियोनल लियोनल मेसी हैं बिलोंग्स टू विच कंट्री, तो ये निम्नलिखित में से किस देश से बिलोंग करते हैं, इसका सही आंसर बताएगा जरा। अर्जेंटीना होगा, स्पेन स्पेन होगा, ब्राजील होगा और इटली। किस ऑप्शन को टिक करने जाएंगे आप, वन को, टू को, थ्री को या फिर फोर को? Which option is correct? One two three, which option is correct, ठीक है। सो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है that is option one is correct, ठीक है, Argentina is the right answer, ठीक है, Argentina is the right answer. अगला सवाल है कि इंडिया फॉर इंडियंस, ठीक है, पुस्तक किसने लिखी है? सी आर दास है, एम जी रानाडे हैं, महादेव गोविंद रानाडे हैं, वी डी सावरकर साहब हैं या एस एन बनर्जी साहब हैं। Yes, so India for Indians, C R Das, Chittaranjan Das जो स्वराज पार्टी से जुड़े हुए थे और सुभाष चंद्र बोस के पॉलिटिकल गुरु माने जाते हैं, महादेव गोविंद रानाडे जो कि गोपाल कृष्ण गोखले साहब के पॉलिटिकल गुरु माने जाते हैं, वी डी सावरकर साहब, ठीक है, और एस एन बनर्जी साहब। तो ये जो किताब लिखी है किसके द्वारा लिखी गई है? सी आर दास साहब के द्वारा, ठीक है। अगला सवाल है कि भारतीय नौसेना में शामिल पहली स्वदेशी एंटी सबमरीन इलेक्ट्रॉनिक टॉर्पीडो कौन सी है? I N S Tihayu, I N S Tarangini, I N S Arihant या फिर वरुणास्त्र, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या कर, बताइएगा। और अभी हाल ही में एक मूवी भी आ रही है ब्रह्मास्त्र, ठीक है, तो हमारा बॉलीवुड एक अलग ही डायरेक्शन में जा रहा है, ब्रह्मास्त्र, ठीक है। तो सभी हमारे हीरो इस बार ब्रह्मास्त्र चलाते हुए नजर आएंगे और पब्लिक को भाग करके बचना होगा, है ना। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है that is option third is correct, ठीक है, Varunastra is the right answer, ठीक है। अगला सवाल, which of the following city nick name is blue city, तो निम्नलिखित में से किस शहर का उपनाम जो है ब्लू सिटी है, ये पूछा गया है, ठीक है। Which of the following city nick name is blue city, ठीक है। कोटा है, जोधपुर है, जैसलमेर है या फिर बीकानेर है, ठीक है। सो यहाँ पे जो ब्लू सिटी है याद रखिएगा वो कौन सी है? Jodhpur. So one is the right answer, one is the right answer, ठीक है। अगला सवाल है, which Indian state has the maximum number of sea port. So question में पूछा गया है कि किस भारतीय राज्य में समुद्री बंदरगाहों की अधिकतम संख्या है? तमिलनाडु है, महाराष्ट्र है, गुजरात है या कर्नाटक है? तो सबसे ज्यादा देखिए अगर मैं मैक्सिमम बात करने जाऊं जो पोर्ट्स आप, आपको मिलेंगे मैक्सिमम पोर्ट्स, तो सबके ज्यादा सबसे ज्यादा जो पोर्ट डेंसिटी है वो कौन सी है आपकी? महाराष्ट्र में। और इसमें जो आपने सबसे पुराना सुना होगा जे एन जो जवाहरलाल नेहरू है, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू जो पोर्ट है दैट इज वेरी पॉपुलर, ठीक है। तो सबसे ज्यादा पोर्ट यहाँ पे मैक्सिमम है। एक और अभी हाल ही में न्यूज में चल रहा है वधावन पोर्ट, ठीक है, वधावन पोर्ट। देखिए अगर एयरपोर्ट्स में देखोगे तो यूपी आगे है, रेलवे नेटवर्क में यूपी आगे है, पोर्ट डेंसिटी में महाराष्ट्र आगे है, मैक्सिमम रोड नेटवर्क में महाराष्ट्र आगे है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि भारत के सबसे बड़े थर्मल पावर प्लांट की क्षमता कितनी है? तो भारत का जो सबसे बड़ा थर्मल पावर प्लांट है आपको पूछा गया है, 5560 है, 5340 है, 4760 है, 4620 है, ठीक है। इसका सही आंसर क्या होगा? विच ऑप्शन इज करेक्ट, ठीक है, विच ऑप्शन बेटा करंट प्लस स्टैटिक, करंट पर आधारित स्टैटिक भी आपको कवर करा रहा हूं मैं, ठीक है, क्योंकि अगर सिर्फ हम लोग करंट करने जाएंगे तो उससे तो काम चलेगा नहीं और आप लोग बोर हो जाएंगे। So I will try to cover current plus current related to current affair, ठीक है, स्टैटिक सेक्शन, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन थ्री इज करेक्ट, 4760 मेगावाट, ठीक है। अगला सवाल, बुद्ध की एक अखंड मूर्ति जो है किस झील में स्थित है, यानी कि कौन सी ऐसी लेक है जिसके सेंटर में भगवान महात्मा बुद्ध की, याद रखिएगा, एक आपकी मोनोलिथिक जो है स्टेचू लोकेटेड है। तो इसका सही आंसर लखनवरम लेक, पलायर लेक, हुसैन सागर और पाखल। तो जो सही आंसर याद रखिएगा Hussain Sagar, that is very popular, बहुत पॉपुलर लेक है आपकी। अगला सवाल है जो धुआंधार वाटरफॉल है ये कहाँ पर स्थित है? तो धुआंधार आपने पढ़ा होगा, और दूसरा इसी को हम लोग क्या नाम देते हैं धुआंधार को, भेड़ा घाट भी नाम देते हैं ना, Dhuandhar, Bheda Ghat, that is very popular. और ये आपके जबलपुर के पास है धुआंधार और भेड़ा घाट वाला। और ये जो जबल जबलपुर के पास आपका धुआंधार और भेड़ा घाट है, ये इसका नाम क्लियर है सभी को, ठीक है, कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा कौन सा लिखोगे, Narmada is the right answer ना। तो यहाँ पे जो हम लोग करेक्ट आंसर टिक करते हैं कि वो कौन सा हो जाएगा, Narmada is the correct option, ठीक है। तो यहाँ पे जो सही आंसर आप टिक करेंगे that is option one is correct, ठीक है। सो चलिए गाइज, ये था आज का सेशन। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद जरूर आया होगा। जितने भी लोग जुड़े हुए हैं जल्दी से फटाफट लाइक का बटन जरूर दबा दीजिए और अपनी अटेंडेंस मार्क कर दीजिएगा, ठीक है। इस सेशंस की जो पीडीएफ है गाइज वो आपको मिल जाएगी कहाँ पर, इस टेलीग्राम ग्रुप पर। So please for the PDF you can join the Telegram group, तो इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। और बाकी समय जो आपके टेक्निकल कोर्सेस होते हैं ए एन जी, उसमें नॉन टेक का जो सेक्शन है वो Testbook के द्वारा तैयार कराया जाता है और टेस्ट टेक्निकल भी तैयार कराया जाता है। तो उसके लिए आप Testbook के जो टेक्निकल जो हमारा है, ठीक है, उसको ज्वाइन कर सकते हैं और इस कोड का यूपन कूपन कोड यूज कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी इस समय आपको सभी को मालूम होगा कि जो Testbook पास है अभी 18 मंथ का Testbook सेल चल रहा है और इस Testbook सेल में इनरोल करने के लिए आप बेहतरीन जो है डिस्काउंट यूज कर सकते हैं और इस समय डिस्काउंट गोइंग ऑन है, ठीक है। तो आप इसके लिए इनरोल कीजिए, कूपन कोड इस्तेमाल कीजिए। कूपन कोड कैसे यूज करना है मैं आपको बता देता हूँ। सिंपल है, आपने मेरे साथ one by one step follow कर लेने हैं। आप अपनी स्क्रीन पर अगर देख पा रहे हो या देख सकते हो तो आप यस पहले तो सेशन को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा सो दैट रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। और फिर इस Testbook की जो लिंक है इसको क्लिक करना है। इस लिंक को क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का आपका ये ओपन होगा। यहाँ पर आपको टेस्ट सीरीज दी गई हैं, अलग अलग टेस्ट सीरीज हैं गाइस। देखिए CUET है, S S C M T S भी है, I B P S R R B भी है, दिल्ली पुलिस भी है और करंट अफेयर है, ये सब कुछ आपके अवेलेबल हैं, ठीक है। तो आप इसमें पैक में जाइए, पैक में जाने के बाद ये जो आपके डिफरेंट डिफरेंट प्लान है, लाइफ टाइम, ईयरली, ठीक है। सो गाइज इनमें से आप किसी एक प्लान को सिलेक्ट करिए, Coupon Code अप्लाई करिए। Coupon Code याद रखिएगा कौन सा है, that is a S K T pass, Shiv Kumar Tiwari S K T P A double S, और इसको अप्लाई कर दीजिए। So you will get the huge discount. Monthly 270 का पड़ेगा, ईयरली 360 का पड़ेगा और लाइफ टाइम 540 का पड़ेगा, ठीक है। और इसमें 500 प्लस एग्जाम कवर्ड होंगे, 41,000 मॉक टेस्ट हैं और 11,000 प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं, ठीक है। सो चलिए गाइस, ये था आज का सेशन और इसी सेशन के साथ हम लोग कंक्लूड करते हैं। मिलते हैं हम लोग कल सेम टाइमिंग पर, तो जुड़ना ना भूलें मेरे साथ। और आज से हम लोग ग्रुप डी का पार्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं 11:30 बजे, तो आप वहां पे भी जुड़ सकते हैं। तब तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा। Thank you so much and yes as always God bless you all. जय हिंद।